आज की प्रेश्वार्ता में स्वागत है आज आप सभी को यहां देश में जो क्रिमिनल जिस्ट्री सिस्टिम के तीन नए कानून आज से अमल में आ रहे हैं इसके लिए आप सभी को निमंत्रित किया हैं देश की जनता को सबसे पहले मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि लगबग आजादी के 77 साल बाद अपराधिक न्याय प्रणाली हमारी क्रिमिनल जिस्ट्री सिस्टिम पून तया स्वदेशी हो रही है और भारतिय इतोज के अधार पर यह चलेगी 75 साल के बाद इस कानूनों पर विचार हुआ और यह कानून जब आज से हर ठाने में अपना काम करना चालू करेंगे तब अंग्रे जोके बनाय हुए कानून निरस्थ होकर भारत की संसदने बनाय हुए कानून आएं दंड की जगे नियाय लेगा देरी की जगे स्पीडी ट्रायल और स्पीडी जस्टीस मिलेगा और पहले सी पुलिस के अधिकारों की रक्षा की गई थी अब पिडीतों के अधिकारों की रक्षा और जो कंप्लेनन्ट है इसके भी अधिकारों की रक्षा करने का काम होगा तो एक नए नजरिये के साथ इतिनों कानून आज सुबह से ही मतलब कल मध्यरात्तरी से काम करना सुरू किये हैं अब इंडियन पिनल कोड जिसको IPC कहते थे 1807 से जो कानून था इसकी जगए BNS भारतिय न्याई सहिता आएगी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जिसको CRPC कहते थे जो 1898 से अमल में था इसकी जगए भारतिय नागरिक सुरक्षाख सहिता BNS आएगे और Indian Evidence Act 1872 से जो इस देश की Criminal Justice System को गवन करता था इसकी जगए भारतिय साक्स अधिनियम BSA लागू होगा तो BNS, BNSS और BSA के लागू होने से पूरी न्याई प्रणाली का अपराधिक कानूनों की स्पून अतया इसके अंदर हम कह सकते अब भारतिय आत्मा है इसके धेर सारे प्रावधान ऐसे किये गए हैं जिससे कई समूहों को फाइदा होगा कई सारी दफाएं जो अंग्रेजों के समय से विवाद में रही इसको हठाकर आज के समय के अनुकूल धाराये जोड़ी गई है और कई सारी ऐसी चीजे जिससे भारतिय नागरिकों को परिशानी थी इसको अठाकर नए प्रावधान किये गए हैं सबसे पहले हमने इसमें हमारे समविधान के स्पिरिट के तहट रफाओं की और चेक्टर्स की प्रावधी तयकी हैं सबसे पहली प्रावधी महिलाओं और बच्चों के अपराद को दी गई है और मैं मानता हूं कि एक करने की बहुत समय से पहले जरूए थी एक पुरा अध्याय इसमें जोड़ा गया हैं जिसमें 35 धारा हैं और 13 प्रावधान हैं जिसमें गैंग रैप के लिए अब 20 साल की सजा या तो कारावास आजिवन कारावास नाबालिक के साथ बलातकर में मौत की सजा जूठा वादा पहचान छिपा कर सोशन करने वालों के लिए भी अलग से अपराद बनाया गया है पहले सुपरिंग कौर्ट के जज्जमेंट से चलता था पिडिता का बयान उसके घर पर महिला अधिकारियों की उपस्तिती में और अपने परिजनों की उपस्तिती में लेने का भी प्रावदान किया है और इसके साथ-साथ ओन-लाइन एफायर की व्योस्ता से भी धेर सारी उत्पिडन का आप सामना कर रहे ही मेला एमब्रेशमेंट से बच पाएगी ऐसा हमारा मानना है सालों से देश भर में मॉब लिंचिंग के अपराद के लिए कानून में कोई प्रावदान नहीं था प्रावदान करने की मांग होती थी पहली बार मॉब लिंचिंग को परिभासित किया गया है नसल, जाती, समुदाय, लिंग, जन्मस्तान, भासा और अन्यकारणों से जो मॉब लिंचिंग होता है इसमें साथ बर्स के कारावास से लेकर मृत्यू की सजा और आजिवन कारावास तक इसके अंदर जोड़ा गया है तो एक बहुत बड़े समय से जो मांग थी वो पूरी होने जा रही है राद दो एक ऐसा कानून था जो अंग्रेजों ने अपने साशन की रक्षा के लिए बनाया था चाहे मत्मा गांदी हो, चाहे तिलक माराज हो, चाहे सरदार पटेल हो सभी लोग यही कानून के तहट 6-6 साल की सजा काटे थी इसी कानून के तहट केसरी पर प्रतिबन लगाये गये था वो अपने राज्य की सुरक्षा के लिए अंग्रेजों ने बनाये हुआ कानून था राद्रों को हमने जड़ से समाप्ट कर दिया है और देश विरोधी हरकतों के लिए नई धारा लेकर आये हैं पहले सरकार के खिलाब स्टेट्मेंट देना गुना था अब भारत की एक्ता और अखंडिक्ता को शतिग्रस्त करने के लिए ये कानून अमल में आएगा तो आजादी के इतने सालों के बाद ये कानून में बढ़ला हुआ है जो एक बहुत बड़ा परिचायक है हमारे संविधान के स्पिरिट का मैं आप सभी के सामने बड़े विश्वास के साथ कहता हूँ कि ए तीनों कानूनों के पूर्ण स्पिरिट के साथ देश भर में लागू होने के बाद ये कानून सबसे आधूनिक न्याय प्रणाली का सरजन करेंगे टेकनोलोजी को हमने नकेवल अपनाया है आने वाले 50 सालों तक टेकनोलोजी में जो भी अनुसंदान होने की संभावना है ये सबको कानून के अंदर हमने व्याख्या के तौर पर समाहित किया है जैसे आने वाले समय में भी जो अनुसंदान होंगे वो व्याख्याइत किये गए ये विश्वकी सबसे आधूनिक न्याय प्रणाली बनेगी इसका मुझे विश्वास है कॉम्पिटराइजेशन की प्रक्रिया अल्डेडी पूरी हो गई है 99.9 प्रत्सत ठाने कॉम्पिटराइज हो चुके हैं ये रैकोड जनरेट करने की प्रक्रिया भी हमने 2019 से ही चालू कर दी थी जीरो एफायर, इफायर, चार सीट और जब आब ये सभी डीजिटल होगा किसी को बड़े बड़े जैरोक्स निकाल कर करने की ज़रूरत नहीं है एक लाग पेज की चार सीट भी एक छोटे से पेंडराइज से जजीज के सामने जाएगी और पक्सकरताओं को दिये जैगी नब्बे दिन के अंदर इस कानून में पीडित को जिन्होंने नयाई की गुहार की है उनको अपने क्रेस का प्रोग्रेस ऑटोमेटिकली ओनलाइन बेजा जाएगा हमने इसके अंदर साथ साल और उससे ज्यादा सजा वाले सभी गुणा में फोरेंसिक की टीम की विजिट को कंपलसरी करकर फोरेंसिक एविडेंस को कानूनी जामा पहना हैने का काम किया है मैं मानता हूँ कि इससे बहुत फाइदा होगा दो सिद्धी का प्रमान हम बहुत आगे तक ले जाज पाएंगे साक्सो की रेकोरिंग और जाच परताल में रेकोरिंग की अनुमती दी है विडियो ग्राफी को सर्च और सिजर के वक्त पर अनिवारिय किया है जिससे किसी को फसाने की कोई साजिस्त नहों पाए इबायन बलातकर की पिडिता का या छेड़ खानी की पिडिता का इबायान को भी कानूनी माना गया है और कॉट में ओडियो वीडियो के मध्यम से पेसी करने का भी प्रावदान हमने किया है इपेसी में गवा, आरोपी, विशेशग्य और पिडिक सभी को कानूनी जामा पहनागने का काम किया है इसमें जो फोरंसिक विजिट को अनिवारिय बनाया गया है इसको हमने दूर दर सीता पुर्वा काम करकर नेशनल फोरंसिक साइंस लेबरेटरी 2020 में बनाकर इसके लिए ट्रेन मेंट पावर का सरजन का काम और डेडिक कर चुके है मुझे पूरा भरोसा है कि तीन साल के बाद इस देश में हर साल 40,000 से ज्यादा ट्रेन मेंट पावर का फोर्स हमारी कानूनी क्रिमिनल जश्टिस सिस्टिम की सेवा में उपलब्ध होगा कर्मिशन का रेशियो इसके माध्यम से 90 प्रतिसत तक ले जाने का हमने प्रावधान किया है और फोरेंसिक इंफ्रास्ट्रक्टर को बढ़ाने के लिए अभी-अभी हमारी कैबिनेट ने लिने किया है और नौ राज्यों में फोरेंसिक साइंस उनिवरसिटी के केमपर्स खोले जाएंगे और छे सेंटरल फोरेंसिक लेबरेटरीज को भी हमने करा है एक कानून विक्टिम सेंट्रिक है पहले दिनों तक किसी को पूलिस ले जाती थी परिवार वालों को कौट में आना पड़ता था अब हमने कंपलसरी किया है कि हर थाने में रजिस्टर होगा और इरजिस्टर भी होगा कि कौन सा अपराधी पूलिस की कश्टडी में है जिससे हेबियस के माध्यम से कौट में नहीं जाना पड़ेगा तलासी और रेड दोनों स्थिती में वीडियो ग्राफिक की जाएगी जिससे पुलिस के अधीकारों का दुरूपयोग नहों पाए और हमने अपरादियों को बेल को भी लंबे समय तक लंबिक केसों में कानूनन बना दिया है जिसमें एक निस्चित समय मर्यादा अपराद के अंदर जो सजा है उसके अनुपात में हो जाने के बाद जैल सुपरिटेंडन की जिम्मेदारी होगी कि इसको बेल पर रिखा किया जाए तो इसके लिए कौर्ट में किसी को जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसमें विक्टिम को अपनी बात रखने का मौका मिलेगा इनफर्मेशन का अधिकार मिलेगा और नुक्सान के लिए एक शतिपूर्ती का भी अधिकार पहली बार भारतिये कानूनों में हम करने जा रह होगा समय पर न्याय लगबग लगबग 35 न्याय प्रणाली की 35 धाराओं में हमने समय मर्यादा निस्ची की हैं और यह टेक्निक के आधार पर प्रोसीडिंग्स होने के कारण भी समय पर न्याय मिलेगा तीन दिन में अफायर दाउच करनी हैं साथ दिन के बीतर जांच अपराधियों के खिलाब 90 दिन के अंदर मुकदमा कायम करना है और अपराधिक मामलों में मुकदमे की सुनवाई के बाद ज्यादा से ज्यादा 45 दिन के अंदर जज्मेंट की घूशना करनी हैं तो कई जगे पे हमने समय को कम करकर बाध्य करकर हमने जल्दी से न्याय मिल इस दिसा में काम किया है हमने तीन वर्ष से कम कारावास में साट वर्ष से अधिक उम्रक में के लोग जो है इसमें पूलिस अध्युकार्य की पूर्व अनुमती एरेश के लिए अनिवार्य करी हैं घिरपतार व्यक्ति को 24 गंटे में मेजिस्ट्रेट के सामने ले जाने का प्रावधान भी कानूनी बनाया है और 20 से ऐसी ज्यादा धारा हैं जिसमें पूलिस की जवाब देही हमने सुनिश्चीत करी हैं पहली बार पी का भी हमने प्रावधान इसके अंदर करया है शाक्षों के सबंद में भी टेक्नोलोजी को हमने बढ़ावा दिया है इलेक्ट् सबकी व्याख्याई की गई है अब न्याय प्रक्रिया सम्विदान की आठवी अनुसुची में आने वाली सभी भासाओं में काम करती हो जाएगी हमारी स्थानिय भासाओं के लिए बहुत बड़ा फैसला है हमारा पूरा सौक्ट्वेर जो बनेगा वो आठवी अनुसुच भारस सरकार के गुरू मंत्रा ले और हर राज्य के गुरू मंत्रा ले और जस्टीस मंत्रा लेने किया है लगबग लगबग साड़े बाइस लाग पूलिस कर्मियों की ट्रेनिंग के लिए बारा हजार मास्टर ट्रेनर्स बना दिये गए हैं कई इंस्टिटिशन को अधिक किया गया और 23,992 मास्टर ट्रेनर अब तक ट्रेन हो चुके हैं जुडिस्यरी में 21,000 सबोडिनेट जुडिस्यरी का ट्रेनिंग हो चुका है और इसके लिए भी आगे पर मास्टर ट्रेनर की ट्रेनर्स की कई बैच स्थानिय भासाओं में तयार हो गई हैं 20,000 पबलिक प्रोसीकुटर्स को ट्रेन किया गया है और लगबग लगबग हर प्रोसीकुटर को एक एप दे दिया गया है और नए कानुन छापे हुए दिए गए गए कि पूरा नी धारा कौनसी थी नई धारा कौनसी है प्रिजन के 51,224 करमचारियों का ट्रेनिंग हुआ है और फोरेंट्सिक के 4,000 करमचारियों का ट्रेनिंग हुआ है पूल मिलाकर ट्रेनिंग की संख्या, पूलिस में 6 लाग, प्रोसिक्विशन में 4 जार, जुडी सेरी में लगबग 20 जार, फोरेंसिक में भी 4 जार, और प्रिजन में 10,888, मास्टर ट्रेनर अभी काम कर रहे हैं. मित्रों, ये सहिता के लिए कुछ विपक्स के मित्र, अलग-अलग बातें मीडिया के सामने रख रहे हैं, कि अभी ट्रेनिंग नहीं हुए, चर्चा नहीं हुए, मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, कि लोग सभा में कुल मिलाकर 9 गंटा और 29 मिनिट चर्चा हुई हैं, 34 स जबा में 6 गंटा और 70 मिनिट चर्चा हुई, 40 सदस्यों ने पाटिसिपेट किया है, एक ये भी जूट चलाया जा रहा है, कि सब को बाल निकालने के बाद ये बिल लाया जा, बील, बिजनेस, एडवाईजरी कमिटी में पहले से निश्चित था, मेरा इस पष्ट मनना है, कि 14 तारिक से ही विपक्स ने सदन का बहिस्कार करने जैसी हरकते करी थी, और सायद वो हिस्सा लेना नहीं चाहते थे, और दोनों सदनों में, 14 तारिक में लोगसभा में 96 और राजेसभा में 46 सदस्यों ने ऐसी हरकते की, जिससे पिठासीन अधिकारी उनको बाहर करने के ल परिणाम लाने वाला कानून था, वो एक कानून के लिए special अंदर आकर चर्चा में अपना मत रख सकते थे, इसके पहले भी मैंने 2020 में सभी संसदों को पत्र लगकर उनके सुझाओ मागे थे, सभी मुख्यमंत्रियों को पत्र लिगकर उनके सुझाओ मागे थे, सभी सुप सभी कलेक्टर से सुझाओ मागे थे, और ये सब सुझाओ मिल मिलाकर मैंने खूद अधिकारियों की बैठक को अलग करे, तो मैंने खूद 158 बार इसकी मिमान सा करकर, बैठक करकर, विचार करकर एक बिल बनाया, ये बिल को भी संसद ने ऐसे ही पारित नहीं किया है, गुरू विभाग की समिति के सापास ये बिल को बेजा गया, धाई महिना या तो तीन महिना इस पर विशद चर्चाओ हुई, सभी दल के सांसदों ने इसके अंदर हिस्सा लिया है, अपने सुझाओ को रखा है, चार पाँच पोलिटिकल स्टाइल के सुझाओ छोड़कर, मैं दावे से कह सकता हूँ, हर सुझाओ को समाहीत करकर, तीरानवे बदलाव करकर, बिल को फिर से कैबिनेट ने पारित किया और पारित करने के बाद सदन के सामने रखा गया, इतने बड़े सदियों के बाद हो रहे सुझाओ को पोलिटिकल कलर देना, मैं मानता हूँ ठीक नहीं है, मेरे तो सभी विपक्स के साथियों से विन्नती है, पोलिटिक्स करने के धे सारे मुद्दे है, आराम से कर ये कोई चिंता नहीं, हम भी जवाब देंगे, मगर ये कानून देश के 140 करोड नागरीकों को, सम्विधान का जो स्पिरीट है, न्याय और आत्मसन्मान, वो समय पर दिलाने की एक एकसरसाइज है, तो आप सभी लोग इसमें कॉपरेट करिये, और मैं मानता हूँ कि जिसको भी कुछ कहना है, मेरा दप्तर हमेशा खुला है, मैं अवेलेबल हूँ, मिलने से पहले रोड पर जाना मैं मानता हूँ ठीक नहीं है, चर्चा करनी चाहिए, कुछ भी हो, बात करनी चाहिए, और मेरा स्पष्ट मत है, जो मैं आज बेबात तरीके से आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, मैं रेकोर्ड के आधार पर कह सकता हूँ, मैं भारत के आजादी के बाद किसी भी कानून पर पारित कराने के लिए इतनी लंबी चर्चा का प्रोसेस नहीं हुआ है, यह मैं रेकोर्ड पर कहने के लिए तयार हूँ, चार साल तक इस कानून पर विचार हुआ, और अगर आपको अभी भी कुछ कहना है, तो आप ज़रूर आए, मैं सुनने के लिए तयार हूँ, मगर कुपिया इस कानून को पबलीक तक इसकी सेवा करने देने का मौका देना चाहिए, समय पर न्याय मिलेगा, तो देश का भला होगा, समीदान की सुरक्सा और आत्मसन्वान की भावनाओं को नागरिक प्राप्त कर पाएंगे, तो देश का भला होगा, और सबसे बड़ा बदलाव है, हमने थोड़े धैर्य के साथ टिथीन प्रॉब्लेम को देश की जनता ने भी बड़े धैर्य के साथ लेकर सिस्टिम को सुधाने का मौका देना चाहिए, और मैं सभी दलों से भी कहना चाहता हूँ, कि रादनिती से उपर उटकर आप इसका स अमर्थन करिए, और जो भी सुझाव जनता के हीत में है, लेकर आए, हम इस पर जर्चा करने के लिए तयार हैं, आप लोगों के मन में कोई बात है तो आप जरूर पूछ सकते हैं झाल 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 झाल